हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल DIGITAL POWER में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि दिल्ली होमगार्ड के लिए एक नई बहाली आई हुई है, जो कि 10,285 पदों के लिए यहाँ पे आवेदन किया जा रहा है। तो आप लोग को किस प्रकार आवेदन करना है मैं आपको बता रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, बिल्कुल वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इससे पहले क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या-क्या चाहिए आपको मालूम नहीं है तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर आप लोग जा करके देख सकते हैं। आपको इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, D G H G enrolment dot in पे आना होगा या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करना होगा। आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर देना है। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जो तीर का निशान बना हुआ है इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद ऊपर की ओर स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों डेस्कटॉप साइट का। तो आप लोग क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस खुलकर चला आएगा। फिर आपको क्या करना है, अब यहाँ पे फिर अप्लाई जो दिया हुआ है अप्लाई ऑनलाइन अप्लाई, तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर, करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दिया हुआ है अप्लीकेंट नेम, तो आपका नाम मोहन कुमार है तो आप लोग यहाँ पे मोहन कुमार लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है ईमेल आईडी, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ईमेल आईडी लिख देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों फादर्स नेम, तो आपको क्या करना है, सिंपल सी बात, आपके जो भी पिता का नाम हो यहाँ पे फुल नेम लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, कैटेगरी पे आना है और आप ओबीसी है तो ओबीसी, एसटी है तो एसटी और एससी है तो एससी और अन्यथा जनरल है तो आप जनरल पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जेंडर चूज करना है। जैसा कि यहाँ पे जेंडर लिखा हुआ है तो आपको क्या करना है, जेंडर पे क्लिक करना है। मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। हाइट यहाँ पे लिखना है आपको, तो हाइट लिखिएगा, सेंटीमीटर में ही आपको हाइट लिखे जाएंगे। तो आप यहाँ पे आपका जो भी हाइट होगा उस हाइट को फिल कर दीजिएगा। हाइट को फिल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आएगा दोस्तों मोबाइल नंबर, तो आपके पास जो मोबाइल होगा उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे लिख देना है और यहाँ पे लिखना है किसका मोबाइल नंबर है। अगर आपका सेल्फ है तो सेल्फ लिख दीजिएगा, अन्यथा माता पिता जो कुछ भी का होगा उनका नाम लिख दीजिएगा। अगर यह मोबाइल नंबर आप ही का तो आपको यहाँ पे सेल्फ लिख देना है। और सेल्फ लिखने के बाद आपको फिर ऊपर स्क्रॉल करना है। उसके बाद आएगा यहाँ पे आधार नंबर, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आधार नंबर टाइप कर देना है, यानी आपके आधार नंबर जो भी है यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पे आ रहा है एक सर्विसमैन डिटेल्स। अगर आप किसी सर्विस में थे तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और क्या करना है दोस्तों, अगर आप थे तो यस करना है और नहीं थे तो नो करना है। अगर आप थे तो यस करेंगे तो आपके सामने कुछ और डिटेल्स यहाँ पे खुलकर आ जाएगा कि कब से कब तक आप लोग किए हैं। अगर आप इस सर्विस में नहीं है तो सिंपल से आप, आपको यहाँ पे नो करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है आर्म्ड पुलिस forces, तो यहाँ पे सी ए पी एफ में अगर आप थे तो यस करना है, नहीं थे तो नो करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है। तो आपको क्या करना है, अपना डेट ऑफ बर्थ को जो जितने भी तारीख को आपको जन्म हुआ था उस जन्म को यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। अब मैं एक बात आपको क्लियर कर देने वाला हूँ कि यहाँ पे जो कुछ भी लिखा हुआ है address line one, address line two, तो आपको क्या करना है, जो आपके आधार कार्ड में जिस प्रकार लिखा हुआ है सेम टू सेम उसी प्रकार फिल कर देना है लाइन वन और लाइन टू में। अगर आप ऊपर लिखते हैं तो कुछ ऊपर लिख दीजिएगा, उसी में के कुछ नीचे लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सिटी, मैं आपको बता दूं यहाँ पे आप लोग सिटी देख सकते हैं, दिल्ली लिखा हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं इस फॉर्म को केवल दिल्ली वाले ही फिलअप कर सकते हैं, किसी भी राज्य के लड़के फिलअप नहीं कर सकते हैं। केवल ओनली दिल्ली फॉर के लिए फॉर्म निकला हुआ है और दिल्ली से आप हैं तो यहाँ पे दिल्ली टिक कर दीजिएगा। यहाँ पे पिन कोड आपको जहाँ कहीं भी रहते हैं वहाँ का पिन कोड डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टेट दिल्ली का ही आएगा, भले यहाँ पे स्टेट लिखा हुआ है लेकिन दिल्ली के ही आएगा। उसके बाद जो ऊपर आप लोग लिखे हुए होंगे सेम टू सेम इस पे आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोग सोच रहे होंगे कि ये आपके पास क्या होना चाहिए रेसिडेंस प्रूफ के लिए, तो पासपोर्ट है तो आप पासपोर्ट को भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप वोट देते हैं, वोटर आईडी कार्ड है तो वोटर आईडी कार्ड को भी डाल सकते हैं। ड्राइव पासपोर्ट है आपके पास तो पासपोर्ट पे टिक लगाइएगा, या वोटर आईडी कार्ड होगा तो वोटर आईडी कार्ड पे, और राशन कार्ड है तो राशन कार्ड पे, या ड्राइविंग लाइसेंस तो ड्राइविंग लाइसेंस पे, जो कुछ भी आपके पास होगा उस पर सब पे टिक लगा दीजिएगा। अगर आपके पास कोई एक है तो एक ही पे टिक लगाइएगा। और यहाँ पे जैसे कि मैं आपको पासपोर्ट पे टिक लगा दे रहा हूँ तो यहाँ पे पासपोर्ट को डालना होगा, या मैं रा, राशन कार्ड भी या वोटर आईडी कार्ड जो कुछ भी डालना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ से डाल सकते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं एक ही मात्र डालूंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं डाला हूँ वोटर आईडी कार्ड। तो वोटर आईडी कार्ड डालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। जैसा कि आप लोग देखते हैं मैं सिलेक्ट किया हूँ electoral commission photo ID card. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो दिया हुआ है जो कुछ भी आप डालेंगे उसका नंबर यहाँ पे लिख देंगे। जैसा कि मैं अपना वोटर आईडी कार्ड का नंबर लिख दूंगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मेंशन करना है आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स, यानी जो भी आप आपके पास क्वालिफिकेशन है उसे यहाँ पे लिखना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता दूं, यहाँ पे लिखा हुआ है मैट्रिकुलेशन, तो आपको क्या करना है, कौन कौन से विषय आप जो सिलेक्ट किए थे तो वह उस पर लिख देना है, और यहाँ पे कौन से यूनिवर्सिटी या बोर्ड से आप पास हुए हैं यहाँ पे लिखना है, और रोल नंबर यहाँ पे लिखना है, पासिंग ईयर यहाँ पे सिलेक्ट करना है, पास है या फेल है जो कुछ भी हो, और यहाँ पे परसेंटेज लिख देना है कि इतना परसेंटेज आया हुआ है। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि मैट्रिक के एग्जाम या इंटर के एग्जाम दिए थे तो आपको यहाँ पे लिखा होगा मैथ, मैथ हो गया, साइंस हो गया और हिस्ट्री या जो कुछ भी हो आप लोग लिख सकते हैं। उसके बाद इंटर, इंटरमीडिएट में जो भी आप लोग लिखे होंगे, जैसा कि मैं आपको बता दूं साइंस है तो यहाँ पे साइंस लिखेंगे, आर्ट्स है तो आर्ट्स लिखेंगे, अन्यथा आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं जो बायोलॉजी, मैथ या जो कुछ भी आप लोग लिए होंगे इंटर में, उस सभी विषय को यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, कौन से यूनिवर्सिटी से आप पास किए हैं यहाँ पे लिखना है। और उसके बाद आपको लोग को मैं बता दूं, यूनिवर्सिटी से पास किए होंगे तो लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे फिर रोल नंबर लिख देना है। रोल नंबर लिखने के बाद पासिंग ईयर, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कौन से बरस में आप लोग पास किए थे, तो उसे भी आपको यहाँ पे चूज करना है। उसके बाद कितना परसेंट आपका नंबर आया था, तो उस नंबर को भी आपको यहाँ पे चूज करना है। जैसे पैंसठ परसेंट आया था तो पैंसठ परसेंट वहाँ पे मैं लिख दूंगा पैंसठ परसेंट। अब वहाँ पे आप लोग देखते हैं पैंसठ प्रतिशत आ चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, ग्रेजुएशन है तो लिखना है, नहीं है तो कोई बात नहीं है, क्योंकि आप लोग देखते हैं दो ही में स्टार का टिक मार्क बना हुआ है, तो उसे आप लोग करना है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, बोनस के तौर पे यहाँ पे आप लोग देखते हैं बोनस के तौर पे दिया गया है एनसीसी सर्टिफिकेट बोनस के तौर पे। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो ए है, बी है, सी है, यहाँ पे आप लोग देखते हैं कोई होगा तो लगाइएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपके पास कोई पार्ट टाइम जॉब या जो कुछ भी करते हैं या कहीं आपको कुछ सर्टिफिकेट मिला हुआ है तो यहाँ पे लगाएंगे, अन्यथा आप लोग को नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे कहीं गार्ड की नौकरी आप लोग कर रहे थे तो कितने लोग होते हैं जो नौकरी करने के बाद छोड़ दिए होंगे, फिर उसमें उनके मन होंगे ज्वाइनिंग करने के लिए, उन्हें काम करने के लिए, तो यस करेंगे, अन्यथा आपके पास नहीं था कोई होमगार्ड का नौकरी तो आप लोग यहाँ पर नो कर देंगे। उसके बाद आपके सामने फिर ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देखिएगा, यहाँ पे नो है तो नो कीजिएगा, फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अब आपका यहाँ पे आ जाएगा डॉक्यूमेंट अपलोड। चलिए मैं फटाफट डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर दे रहा हूँ। तो अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे जैसे आ गया फोटो कैंडिडेट, तो कैंडिडेट फोटो पे क्लिक किया। उसके बाद मेरा जो भी फोटो है मैं उसे यहाँ से सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। जैसे ये रहा मेरा फोटो, तो मैं उस फोटो को सिलेक्ट कर लिया। तो फोटो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपलोड पे क्लिक कर देना है। अब आप लोग देख सकते हैं कि फोटो अपलोड हो गया है, यहाँ पे आप लोग साफ साफ देखते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ आपको मिल रहा है कि सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट. तो आपको क्या करना है, चूज पे क्लिक करना है, यहाँ पे आना है और सिग्नेचर अपलोड करना है। तो सिग्नेचर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये रहा सिग्नेचर। तो सिग्नेचर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करने के बाद यहाँ पे अपलोड लिखा हुआ है, अपलोड पे क्लिक कर देना है। अब आप लोग देख सकते हैं सिग्नेचर भी अपलोड हो गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों कि लेफ्ट हैंड थंब इम्प्रेशन। तो आपको क्या करना है, बायां हाथ का अंगूठा का जो इम्प्रेशन निकाले हैं उसको यहाँ पे अपलोड करना है। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि ये रहा मेरा फ़ोटो, यहाँ पे फ़ोटो इसमें चूज कर लिया हूँ। उसके बाद अपलोड पे क्लिक कर दूंगा। अपलोड पे क्लिक करने के बाद आप लोग देखते हैं अंगूठे का निशान आ गया है। अब आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे जो प्रीव्यू का लिखा हुआ है इस प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। अब आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे प्रीव्यू आपको चेक कर लेना है कि हाँ आपका जो नाम और जो भी मोबाइल नंबर या आधार नंबर जो कुछ भी आप लोग डिटेल्स डाले हैं सब सही है या गलत है, इस पे यहाँ पर आपको क्या करना है, मिला लेना है। अगर आप लोग सही सब कुछ पाते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखना है कि फ़ोटो, सिग्नेचर और अंगूठे का निशान अपलोड हुआ है या नहीं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो टाइप आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है जनरेट इंटर ओटीपी, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर दे रहा हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को क्या करना है, इस पर टाइप कर देना है। जैसा कि मेरा ओटीपी आ गया है, इसमें ओटीपी को फिल कर दे रहा हूँ। अब ओटीपी को फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो कैप्चा आप लोग देख सकते सकते हैं इसको यहाँ पे लिख देना है। चलिए मैं इस पर लिख दे रहा हूँ। उसके बाद क्या करना है आपको मैं बता रहा हूँ। कैप्चा फिल करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देखते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे टिक मार्क लगाने का, तो आपके यहाँ पे टिक मार्क लगा लेना है। चलिए मैं टिक मार्क लगा ले रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत गड़बड़ी कुछ हुआ है तो आपको एडिट एप्लीकेशन पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं, और आपको पता है कि हाँ सब कुछ सही भरा गया है तो आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं सबमिट पे क्लिक कर दे रहा हूँ। ऐसा आएगा, आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार आएगा और आप लोग देखते हैं आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे मिल चुका है। अब यहाँ पे आप लोग देखते हैं, मैं आपको डेमो भर के बताया हूँ, तो यहाँ पे आपको आ गया है डेमो कुमार, और आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे रेफरेंस नंबर आपको मिल गया है, और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपका, और यहाँ पे एप्लीकेशन का स्टेटस इनकम्प्लीटेड दिखा रहा है, और दोस्तों डेट ऑफ अप्लाइंग आप लोग यहाँ पे देखते हैं अप्लाई किस तारीख को किया गया है, तो 24 जनवरी को किया गया है, ऐसा आपके सामने आ जाएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखेगा यहाँ पे टिक मार्क लगाने के लिए, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, टिक मार्क लगा लेना है, और यहाँ पे लिखा है पे, यहाँ पे आप लोग देखते हैं पे लिखा हुआ है, पे पे क्लिक कर देना है। पे पे क्लिक करने के बाद इनकम्प्लीट इसलिए लिख रहा था क्योंकि दोस्तों वहाँ पे पे अभी नहीं हुआ था। अब आपको क्या करना है, पे करने के लिए कुछ आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको क्या करना है, ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। अगर आप चाहते हैं कि कार्ड के माध्यम से पेमेंट करने का, तो आपसे कार्ड के माध्यम से पेमेंट करना कर सकते हैं। आप लोग चाहेंगे यूपीआई के माध्यम से तो यूपीआई के माध्यम से, क्यूआर कोड के माध्यम से चाहेंगे तो क्यूआर कोड के माध्यम से। आपको क्या करना है, इस पर सिंपल से क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्या करना है, अपने यूपीआई नंबर, जो भी आपके फ़ोन पे का यूपीआई नंबर होगा उसे इस पर क्लिक करना है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक कीजिएगा तो आपका नाम यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद जस्ट आपको क्या करना है, पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपका फॉर्म सक्सेस हो जाएगा पूर्ण रूप से। अब आपको क्या करना है, जब आपका फॉर्म पूरा हो जाएगा तो उसके बाद आपको फिर बैक आ जाना है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा है view submit submitted application form, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, चेक करना है। चेक करने के लिए आपको क्या करना है, क्लिक here लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है, रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल करके यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मालूम नहीं है तो यहाँ से फॉरगेट नंबर भी कर के निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।